तो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। बहुत सारे डॉग ब्रीडर के आपके पास चाहे कोई है, स्मॉल है, लार्ज हो, कोई भी डॉग ब्रीडर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। एक बीमारी के बारे में बताने वाला हूँ जो है Gastro. ये बीमारी लोग बहुत काफ़ी ज़्यादा लोग हल्के में ले लेते हैं, जिसके कारण डॉग की डेथ हो जाती है। न्यू पपी घर पे लाने के बाद भी वो मर जाता है और कुछ बड़े डॉग ब्रीड के साथ भी ऐसा हो सकता है। तो ऐसा क्यों होता है, ये Gastro bimari kya hai, उसे इसका इलाज क्या है और ये लक्षण क्या क्या है, किस वजह से होता है, वो सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना, बहुत ही ज़्यादा काम आएगी आपके। गाइस अगर एक Gastro बीमारी हो जाती है पपी को चाहे डॉग को, तो उसके लक्षण क्या क्या होते हैं। सबसे पहला तो आपका डॉग का धीरे धीरे करके खाना बंद हो जाता है, आपका डॉग कुछ भी खाना नहीं खाता, बार बार उल्टी करने लग जाएगा, सुबह की, दोपहर को की, शाम को की, या फिर कुछ भी खाने को देते हो तो तुरंत ही उल्टी करती है, उसका खाना कुछ भी पचता नहीं है, डॉग काफ़ी ज़्यादा बीमार हो जाता है, उसका शरीर काफ़ी ज़्यादा तपने लगता है, कुछ नहीं है, सुस्त पड़ा रहता है एक जगह पे, कुछ एक्टिविटी नहीं करता, काफ़ी ज़्यादा देर तक पड़ा रहता है और कुछ उसका एक्टिवनेस सब कुछ खत्म हो जाता है। डॉग को दस्त हो जाता है, लूज मोशन हो जाता है। लूज मोशन होने के कारण वहाँ पे कभी कभार से ब्लड अगर निकल रहा है तो काफ़ी ज़्यादा गंभीर हो सकता है और कभी कभी उसमें पानी भी निकलना चालू हो जाता है। पानी की काफ़ी ज़्यादा कमी हो जाती है डॉग के बॉडी के अंदर, क्योंकि कुछ खाता नहीं, पानी भी पीना बंद कर देता है, जिसके कारण डॉग डिहाइड्रेट हो जाता है और आपका डॉग का वजन देखोगे आप धीरे धीरे करके कम हो जाता है। तो ये सब सारी बीमारी के लक्षण है, जिसके कारण आपके डॉग को अगर ऐसा कुछ लक्षण होते तो हो सकता है आपके डॉग को भी ये सारी बीमारी हो रही है या फिर स्टेज है। तो ऐसे में आपको तुरंत ही उसके पास उसका जो है ट्रीटमेंट आपको चालू करना है और तुरंत ही डॉक्टर के पास जाके उसका चेकअप करना है। अब बात करते हैं कि इसका कारण क्या है। तो गाइस इसके जो कारण होते हैं वो कुछ सटीक नहीं होते, कुछ हम बोल नहीं सकते पक्का कि इसी कारण इसको ये हुआ है। तो जो है वायरल इन्फेक्शन के कारण होता है। अगर कुछ ऐसा इन्फेक्शन फैल रहा है जहां आपका डॉग जाता है वहां पे अगर कुछ उसको लग जाता है इन्फेक्शन तो उसके कारण हो सकता है। दूसरा जो पार्वोवायरस, उसके कारण भी ऐसा Gastro करके बीमारी है ये आपके डॉग को हो सकती है। पार्वोवायरस भी काफ़ी ज़्यादा गंभीर बीमारी है, इसके बारे में भी मैंने वीडियो बनाई, वो ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगी, वो भी ज़रूर से देखना। इसके कारण कुछ अदर जैसे कि डॉग्स आपके मिलते हैं, उनको कुछ बीमारी हो और आपका डॉग उनको मिल गया, उनके साथ खेल लिया, तो उसके कारण वो कीटाणु जर्म से कुछ भी आप बोल सकते हैं आपके डॉग के अंदर आके आपके डॉग की बॉडी भी डैमेज कर सकते हैं। दूसरा कि अगर आप कुछ फूड दे रहे हो डॉग को, अचानक से वो फूड चेंज कर रहे हो या फिर वो फूड जो है ख़राब हो चुका है वो आपने अपने डॉग को दे दिया खाने को, या फिर कुछ बचा हुआ खाना आप रेगुलर डॉग को दे रहे हो, तो उसके कारण भी ऐसी बीमारी हो सकती है। डॉग का डाइजेस्ट सिस्टम ख़राब हो सकता है या बीमार पड़ सकता है और भी कुछ हो सकता है। जैसे कि पेट में कीड़े बढ़ जाना, अगर आप डिवॉर्मिंग नहीं कर रहे हो, एक दो साल हो गए, छः महीने हो गए, आप डॉग का जो टाइम टू टाइम डिवॉर्मिंग होता है वो नहीं कर रहे हो, तो उसके कारण काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आपके डॉग का जो है ऐसी सारी बीमारी हो सकती है। और जैसे कि कुछ पेन में होना या उसको गांठ हो जाना या फिर जो ब्लड फ्लो होता है वो रुक जाना, कभी कभार ऐसी सारी बहुत सारी बीमारी आपके डॉग को हो सकती है जिसके कारण ये रीज़न बन सकता है। गाइस जो मेन रीज़न आता है वो है वैक्सीनेशन करना। लोग काफ़ी क्या करते हैं, पैसे बचाने के लिए डॉग का वैक्सीनेशन नहीं कराते, एक साल करा दिया बस खत्म। बट डॉग का वैक्सीनेशन आपको रेगुलर हर साल आपको ज़रूर से कराना है। वैक्सीनेशन करने के बाद बहुत सारे चांसेस होता है कि अगर आपके डॉग को कोई बीमारी ना हो, अगर कुछ बीमारी होती है तो चांसेस है कि वो जल्दी से जल्दी रिकवरी हो जाए, क्योंकि डॉग की जितनी भी बीमारी है वो काफ़ी कोई कोई जो गंभीर हो जाती है, जैसे Gastro, पार्वोवायरस, ऐसी सारी बीमारी में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, खर्चा होता है और डॉग के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ सकती है। अब बात करते हैं कि अगर आपको ऐसा कुछ लक्षण या सिम्टम दिख रहे हैं तो आपको उसके आगे क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले तो इसका घरेलू उपचार कुछ नहीं, आप ऐसा सोचोगे कि मैं कुछ वीडियो देख लूँ, कुछ कर लूँ और डॉग अच्छा हो जाए या दो तीन मेडिसिन बाहर से लाऊं, मेडिकल से लाऊं और आपके डॉग को दूँ, तो ये आपकी गलतफहमी हो सकती है। आपको तुरंत ही डॉक्टर के पास जाके उसकी जाँच करनी है। जैसे आप डॉक्टर के पास ले जाते हो तो डॉक्टर को कुछ सिम्टम्स तो पता चल जाता है कि ऐसा कुछ हो रहा है, तो वो कभी कभार सीबीसी की जांच होती है या फिर अगर आपके डॉक्टर में कुछ ब्लॉकेज है वो चेक करते हैं, सूजन वगैरह हो गया वो देखते हैं, इंटेस्टाइन में अगर कुछ गड़बड़ हुई तो वो चेक करते हैं। तो ऐसे सब डॉक्टर के पास जाके उसका तुरंत ही आपको जो है चेकअप चालू करना है। अगर आपको ऐसा थोड़ा सा भी सिम्टम्स लगते हैं तो उसका ट्रीटमेंट आपको चालू करना है। ट्रीटमेंट डॉक्टर जो है तुरंत चालू कर देते हैं। अगर आपके डॉग को वॉमिटिंग कुछ हो रही है, ऐसा आपको लग रहा है कि बार बार डॉग को वॉमिटिंग हो रही है, तो डॉक्टर क्या करते हैं उसको वॉमिटिंग की मेडिसिन वगैरह देते हैं। अगर आपका डॉग का खाना बंद हो चुका है, वो काफ़ी ज़्यादा डिहाइड्रेट हो गया, तो इस चक्कर में क्या करते हैं, फूड थेरेपी होती है जिसमें आपके डॉग को फूड जैसे कि कुछ बाटले होते हैं, सलाइन के बाटले होते हैं, या फिर आपका डॉग डिहाइड्रेट हो जाता है तो नसों के जरिए जैसे हम ह्यूमंस में जैसे ब्लड चढ़ाते हैं या फिर बाटले चढ़ाते हैं, वैसे dog dog को भी ऐसे बाटले चढ़ाते हैं, उसकी अच्छी खासी रिकवरी वहाँ से हो जाती है। उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा इंजेक्शन वगैरह देते हैं डॉग को, कुछ ऐसे मल्टीविटामिन विटामिन भी अलग से आपको दे लिख के दे देंगे, वो आपको चालू करना है। और डॉग को जो रेगुलर है जो ट्रीटमेंट है वो आपको करना है। ध्यान रखना है Gastro में और पार्वोवायरस में कभी भी ट्रीटमेंट में आप कोई भी कंजूसाई मत करना, हमेशा रेगुलर जाइएगा। जब तक आपका डॉग फिट एंड फाइन नहीं होता तब तक आपको ट्रीटमेंट चालू रखनी है। और गाइस जैसे कि आप रेगुलर बाटला वगैरह चढ़ाते हो, सुबह शाम चढ़ाना पड़ सकता है, तो उसमें थोड़ा बहुत खर्चा होता है, तो उसका सेविंग आप ज़रूर से याद रखना कि थोड़ा बहुत खर्चा होगा, मेडिसिन पे खर्चा होगा, बट आपकी डॉग की लाइफ ज़रूर से बचेगी, उसकी ज़रूर से केयर आपको करनी पड़ेगी। केयर में आपको क्या करना पड़ेगा कि अगर आपको डॉक्टर जो बोलेंगे खाने को वही आपको देना है, जिसे मेडिसिन देनी है वही टाइम टू टाइम देना है, कोई भी गैप आपको नहीं छोड़ना। रेगुलर बुलाते बाटला चढ़ाने के लिए तो आपको रेगुलर जाना पड़ेगा, इंजेक्शन देने के लिए बोलते तो आपको इंजेक्शन भी देना पड़ेगा। घर पे आपको उसको अच्छे से केयर करनी पड़ेगी। अगर ज़्यादा बुखार आ रहा है, कुछ हो रहा है, तो डॉक्टर के साथ आप अपडेट रहिएगा कि उसको क्या हो रहा है, कुछ नहीं, कितना देना चाहिए, वो सब कुछ आपको ध्यान रखना है।
और गाइस आपको ध्यान क्या रखने वाली चीज़ें वो है कि खाने में एकदम से बदलाव नहीं करना, आपको कुछ ऐसा ख़राब खाना आपको नहीं देना, डॉग को ओवर फीडिंग नहीं करना, ज़्यादा खाना नहीं देना, कुछ ऐसा डॉग सड़ा हुआ चीज़ खा लेता है, कुछ ऐसी गली चीज़ें खा लेता है वो नहीं खाने देना। आपको जो है मल्टीविटामिन डॉग को अलग से देना चाहिए और डिवॉर्मिंग टाइम टू टाइम करना चाहिए। अगर डिवॉर्मिंग करोगे तो ज़्यादा डॉग को बेटर रहेगा। और आप देखोगे ट्रीटमेंट जैसे आप रेगुलर करोगे ना तो आपका डॉग की जो कंडीशन काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती जाएगी और आपका डॉग काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी रहेगा। और गाइस कभी भी ऐसे ऐसा मत समझिएगा कि माइनर कंडीशन या कुछ नहीं होगा, क्योंकि जितना जल्दी आप जाओगे, जितना अच्छे से ट्रीटमेंट करोगे, रेगुलर ट्रीटमेंट करोगे, उतना रिकवरी आपका डॉग या पपी हो सकता है। और डॉक्टर की सलाह ज़रूर माने, जितना हो सके उतना उसकी केयर करें। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।